नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त पवन प्रताप, आपके अपने technical channel total power solution पर। दोस्तों, आज के वीडियो में कवर करेंगे टेस्टिंग जिग के बारे में, Testing setup के बारे में जो हमने लगाए हैं, जिसकी मदद से हम अपना काम एक्यूरेट और फास्ट जल्दी कर पाते हैं। हमने बड़े से लेके छोटे छोटे काम के लिए अलग अलग हमने टेस्टिंग जिग बनाई है, Testing setup बनाए हैं। आप भी बना सकते हैं जो भी आपका काम है। जैसे कि कंप्लीट इन्वर्टर को चेक करने के लिए, टेस्ट करने के लिए हमने एक टेस्टिंग जिग बनाई है, वो मैं आपको दिखाऊंगा, पहले वीडियो भी बना चुका हूं। अब अलग अलग कंपनी के जो इन्वर्टर हैं उनकी अलग अलग पीसीबी रहती हैं। उन पीसीबी को पूरा लोड डाल के, पूरी चार्जिंग, पूरा डिस्चार्जिंग, सारा कुछ चेक करने के लिए भी हमने अलग अलग टेस्टिंग जिग बनाई है ट्रांसफार्मर की मदद से। उसके बाद पीसीबी जो रहती है, उस पीसीबी के अंदर सब पीसीबी रहती है, छोटी पीसीबी रहती है, पिगी पीसीबी, जिससे कि उसका जो ड्राइवर कार्ड है, उसका कंट्रोल कार्ड है, उन छोटे पीसीबी उन छोटे पीसीबी के कार्डों को चेक करने के लिए भी हमने अलग अलग टेस्टिंग जिग बनाई है। अब जो पीसीबी है, पीसीबी के अंदर जो कंपोनेंट लगते हैं, जैसे कि कंट्रोलर है या ड्राइवर है, एसएमडी में भी चिप आती है, उनको टेस्ट करने के लिए भी हमने जिग का यूज किया है, टेस्टिंग जिग हमने उसके लिए बनाई है। मैं आपको यहाँ पे एक एक जो टेस्टिंग जिग है उनको दिखाता हूँ, हो सकता है कि आपको उससे मदद मिले। सबसे पहले जो टेस्टिंग जिग रहती है, जिस पे हम कंप्लीट इन्वर्टर या स्टेबलाइजर को चेक करते हैं या इंडक्शन को चेक करते हैं, वो यहाँ पे है, जिसमें आपका अलग अलग जो है मीटर लगे हैं। इनपुट वोल्टेज इनपुट करंट के लिए, आउटपुट वोल्टेज आउटपुट करंट के लिए, बैटरी वोल्टेज बैटरी करंट के लिए, बैटरी कनेक्शन के लिए, ऊपर लोड को कनेक्ट करने के लिए होल्डर लगे हैं। इनपुट को वेरी करने के लिए वेरिएक यहाँ पे लगाया है। पूरी कंप्लीट ये टेस्टिंग जिग है, इसका वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ, लिंक आपको ऊपर आई के बटन में या फिर लास्ट के स्क्रीन पे या कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन में। कंप्लीट इन्वर्टर के बाद अगर आपको इन्वर्टर की पीसीबी को चेक करना होता है तो उसके लिए ये टेस्टिंग जिग है, जिससे आप जो स्क्वेयर वेव इन्वर्टर हैं जितने भी, माइक्रोटेक है, ल्यूमिनस है, सुकेम है, एक्साइड है, जिस भी कंपनी का जो आपका स्क्वायर वेव इन्वर्टर है उसको आप इस जिग से टेस्ट कर सकते हैं। लोड डाल के उसकी charging, discharging, low cut, high cut complete check कर सकते हैं। बार बार इन्वर्टर में लगाने की और निकालने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं होगी। इसको आप अच्छे से बॉक्स में फिट कर दें। इन वायरों के ऊपर जो स्पायरल स्लीव रहती है वो लगा के वायर को सिर्फ बाहर निकाल लें, ये आपकी टेस्टिंग जिग तैयार हो जाएगी। बड़ी आसानी से इस टेस्टिंग जिग से हम चेक कर सकते हैं। जो ट्रांसफार्मर रहता है उसकी यहाँ पे जो वायर रहती हैं जो कि आपकी ड्रेन पे जाती हैं, उन पे हमने क्रोकोडाइल क्लिप लगा दी। देखिए बड़ी आसानी से आप इनको क्रोकोडाइल को यूज़ कर सकते हैं। नेगेटिव के लिए भी क्रोकोडाइल है, पॉजिटिव जो जाता है उसके लिए स्नैप ऑन थिम्बल है, ये यहाँ पे लगा दें इस तरीके से। उसके बाद जिस भी कंपनी का आपको कनेक्टर की ज़रूरत है वो यहाँ पे कनेक्ट कर दें। ये बड़ा कॉमन सा रहता है कि इन्वर्टर जो भी रहता है उसके अंदर न्यूट्रल रहता है, इनपुट रहती है, आउटपुट रहती है, फ्यूज़ ब्लोन रहता है। ट्रांसफार्मर से जो वायर आती है वो न्यूट्रल रहता है, 125 रहता है और 200 की टेपिंग रहती है। न्यूट्रल इनपुट का, आउटपुट का और ट्रांसफार्मर का कॉमन हो जाता है, एक ही वायर से कनेक्ट होके आपके कनेक्टरों पे चला जाएगा। बाकी आप जिस भी कंपनी का चेक करना चाहें उस कंपनी का कनेक्टर यहाँ पे लगा दें। 125 का 125 से कनेक्ट कर दें, सभी कंपनियों का जो कनेक्टर होता है उसका 200 से 200 को कनेक्ट कर दें, जैसे हमने यहाँ पे बनाया है। ये माइक्रोटेक है, ये सुकेम है, इस तरीके से ल्यूमिनस, एक्साइड जो भी हैं उन सभी कनेक्टरों को आप कनेक्ट कर दें। न्यूट्रल सभी का न्यूट्रल से कनेक्ट कर दें, 125 को 125 से, 200 को 200 से, फ्यूज ब्लोन को फ्यूज ब्लोन से, इस तरीके से आप उनको कनेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे चार्जिंग, न्यूट्रल और आपका 200 की टेपिंग है। फिर उन सभी को आप बंच बना के और स्पायरल स्लीव से उनको कनेक्ट करके अच्छे से उनको लगा सकते हैं। बैटरियों का बड़ा कॉमन रहता है नेगेटिव पॉजिटिव, बड़ी आसानी से आप बना, बना सकते हैं। हमने यहाँ पे टर्मिनल वगैरह लगा के बनाया है, काफ़ी साल पुराना हमारा ये है। आप इसको बहुत अच्छे तरीके से बना सकते हैं एक बॉक्स के अंदर। तो ये आपका पीसीबी को चेक करने के लिए काम आएगा। बड़ी आसानी से आप दो मिनट में पीसीबी को चेक कर सकते हैं, बार बार इन्वर्टर में लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। अब आगे देखते हैं, पीसीबी के अंदर जो सब पीसीबी रहती हैं, छोटी छोटी पीसीबी रहती हैं, जिनमें कंट्रोल कार्ड है, ड्राइवर कार्ड है, या आपका कई बार एसएमपीएस वगैरह भी रहता है नई पीसीबी में, तो उनको चेक करने के लिए भी हमने ये टेस्टिंग जिग बनाई है पीसीबी का यूज करके ही। कंट्रोल चेक करने के लिए यहाँ पे हमने फीमेल कनेक्टर लगा दिया है, ड्राइवर के लिए भी हमने फीमेल कनेक्टर लगा दिया है। अगर आपको ड्राइवर चेक करना है तो कंट्रोलर ओके लगाएं और एक एक करके ड्राइवर यहाँ पे लगा लगा के चेक कर सकते हैं। कंट्रोलर चेक करना है तो आप ओके ड्राइवर यहाँ पे लगाएं और बार बार जितने भी कंट्रोलर चेक करने हैं उनको कर सकते हैं। मल्टीमीटर लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने जो मॉसफेट रहते हैं उनके अक्रॉस यहाँ पे एलईडियाँ कनेक्ट कर दी हैं। अगर आपकी तीनों तीन ड्राइव आती हैं तो तीन एलईडी ग्लो कर जाएंगी, चार आती हैं तो चारों एलईडियाँ ग्लो करेंगी, और अगर कोई भी ड्राइव नहीं आती है तो आपकी एलईडियाँ कोई भी ग्लो नहीं करेंगी। उससे आपको यहाँ पे चेक हो जाएगा, पता लग जाएगा। अगर क्वांटिटी ज़्यादा है तो हमने यहाँ पे एक रिबन केबल भी बनाई है, जिसको यहाँ लगा के और आप बड़ी आसानी से बड़े फास्ट तरीके से यहाँ पे ड्राइवर कार्ड लगा के चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से कंट्रोलर के लिए भी एक बना सकते हैं, ताकि आप यहाँ पे लगाएंगे, ऑन करेंगे, तुरंत आपकी पल्सी चेक, यहाँ पे एलईडी चेक करेंगे और ड्राइवर रोक के आगे बढ़ाते जाएंगे और आपको फिर एक्सपीरियंस हो जाएगा। ये आपका जीनस के लिए है। ठीक इसी तरीके से हमने जो है एक्साइड एमरोन के भी यहाँ पे बनाए हैं। रिले के ऑपरेशन के लिए रिले के लगाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे हमने एलईडियाँ लगा दी हैं। आप भी दो रिले हैं उनकी जगह पे एलईडी लगा सकते हैं, ताकि आपको कंट्रोल का पूरा रिले ऑपरेट का भी पता लगे, ड्राइवर का भी पता लगे और कंट्रोलर का भी। इस तरीके से आप एमरोन और एक्साइड का भी चेक कर सकते हैं। वीडियो आपको लिंक में मिल जाएगा। ये मैंने इसकी टेस्टिंग एक बार आपको पूरी कंप्लीट वीडियो में बताई है। आईसी को चेक करने के लिए ये यूनिवर्सल प्रोग्रामर भी काम में आता है। ये इसके ऊपर अरेंजमेंट है जिससे एसएमडी कंट्रोलर चेक हो जाते हैं, और अगर no non SMD controller check करने हैं तो ये अरेंजमेंट जो है ये अलग से ऊपर से निकल जाता है। इस अरेंजमेंट को अलग कर देते हैं और जो डिप माइक्रो कंट्रोलर रहती है उनको यहाँ पे इस यूनिवर्सल प्रोग्रामर की मदद से चेक कर सकते हैं। ड्राइवर जो रहते हैं उनको भी आप चेक कर सकते हैं इसकी मदद से। इसमें एसएमडी जो ड्राइवर हैं वो इसके अंदर माउंट करें और उसके बाद कनेक्शन करके आप इसको अलग से, हमारे पास जिग है उससे हम इसको चेक कर लेते हैं। तो कंपोनेंट से लेके पूरा इन्वर्टर चेक करने के लिए हमने अलग अलग छोटी छोटी टेस्टिंग जिग, Testing setup बनाए हैं, जिससे कि एक्यूरेसी रहती है और काम आपका फास्ट हो जाता है। जो वीडियो मेरे पास है मैं कोशिश करूंगा लिंक में आपको नीचे या ऊपर आई के बटन में या स्क्रीन के लास्ट पे मैं आपको वो वीडियोज़ प्रोवाइड कराऊं। बाकी सभी वीडियोज़ को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं, सीख सकते हैं, जिसमें आपको अलग अलग अप्लाइंसेज की रिपेयरिंग के वीडियोज़ मिल जाएंगे। स्टूडेंट्स के लिए थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल के कॉम्बिनेशन वीडियोज़ मिल जाएंगे। टोटल स्टडी पॉइंट नाम से प्लेलिस्ट है, 500 से ज़्यादा वीडियोज़ हैं, उनको देख सकते हैं, रिपेयरिंग सीख सकते हैं, थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल भी सीख सकते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों तक लगातार मिलती रहे। थैंक यू दोस्तों।